कि बारिश के बार अस्त्वेस्ट हुआ मेरा गार्डन स्वाकत है साथियो सभी के साथ यह हो रहा होगा यह देखाँ पूरा पॉटी टूट गया और बहुत कुछ अस्त्वेस्ट हो रखा है इस तरह से कुछ पॉट्स में देखो इतना पानी लवालब भरा हुआ है इनको टिल्ट करके गिराना बहुत ज़रूरी है नहीं तो वाटर लॉगिंग से पूरा प्लांट ही खराब हो जाएंगी कुछ प्लांट के लिए तो बर्दान ही है बारिश यह देखो मेरी वाटरमेलन बिगोनिया कि तक खुछ सूर्ती से बढ़ रहा है इसकी न्यू ग्रोथ और यह पुरानी इसकी ग्रोथ और कुछ प्लांट तो ओवर्वाटर होके मर रहा हैं इस साड़ भी खुब बारिश आई है इनके उपड़ यह देल भी कितने खुब्सूर्ती से बढ़ रही है यह चोटी वाली आलव अन्डाई बोला है उसमें तो यह और यह पिछे फ्लावर्स और यह स्वीट पिटेटो वाइन यह वाली यह वाली पिटेटो वाइन यह वा कि यह कोब बढ़ रही है इस टाइम पर और यह इन में भी देखो न्यू लीफ निकल रही है और इसके वी वेलिंटाइन एक्नोलीमा के वी लीफ निकल आए है और यह मेरा कॉइन प्लांट इसको पता नहीं क्या हो गया वेर वाटर होके लग रहा है यह और इसमें भी कोई निया प्लांट निकल रहा है और यह मेरे वाटर लेटिस इसमें भी देखो मैंने एक पती डाल दी थी इसकी कॉइन प्लांट की यह तो कितने अच्छे से चल रही है और यह भी देखो किती बड़ी अक्रोथ हो रही है इसकी इसमें पताने शायद पानी सुख गया यह काम करना पड़ेगा अभी यह पूरा ब्राउन लीफ इसकी काटके निकालने पड़े इसकी पानी की बूंदे देखो कितनी खुब्स अज़रत लग रही है इनके उपर सब चगार अब माने की कुछ कमले मैंने इस तना से टिल्ट कर दिये थे ताकि इसमें ओवर वाटर से इस इंगॉनियम भी मर जाता है कि यह टाइम कि जख करने का होता है कि किसमें पानी रूप रहा है यह भी मुझे लग रहा है यहां से उठाना पड़ेगा बाहर से और यह मेरा बुगावाटर है अबर साथ में दो इसमें खराबी हो जाते हैं सारे अमरूद देख एक रोस खिला है और इसकी ग्रोथ देख रहा है यह चांदनी की कित्ता पूरा ग्रीन और कुछ बड्स भी आई है ग्रोथ तो इस टैम पर टैंगल हार्ट भी बहुत पढ़िया करते हैं भरावा पूरा और खूब ग्रोथ करीया मेरे मरिंगा ट्री ने सोच रहे थी थोड़ा सा इसको छटवा दोंगी लेकिन अब इसके उपर तोरी की बेल चड़ गई है कि यह मेरी क्लामेटिस की बेल अभी तक इसमें फ्लारिंग नहीं हुई है देखते हैं अभी और यह उपर पेड होंगे तो यह पच्छी आते हैं इसके अपर बहुत संदर बर्ड्स आते हैं देखो सुनरी होगी आपको आवाज और खुबसूरत ग्रोथ करने वाला मेरा यह देखो फाइकस एलास्टिका रबर प्लांट किता खुबसूरत आए यह वाँ ग्रोथ है इसके दो इसने भी बहुत संदर ग्रोथ करिये और यह मॉंस्टेरा की देखो बहुत एक अबसूरत लीफ निकले इसमें इतने बड़े बड़े और अच्छी ग्रोथ करने वाला है मेरा यह पिलाइची प्लांट देखो कितने बड़े बड़े लीफ निकल रहे हैं इसमें अभी तक कुछ लगा नहीं है इसके उपर काफी बड़ा प्लांट हो गया है और यह देखो इसकी कितनी खुबसूरत न्यू लीफ में वेरिएशन आई है यह हां था थोड़ा गुच्छा साही बन गया है इसकी कटिंग करके वाटर प्रॉपगेट करके और यह मेरा टाइगर टीथ सारी एलिफंट टूथ के इसमें दिखाया था मैंने अभी यह तीन फ्लार्स खिले थे इसको भी सोच रहे है इसकी ग्रोथ का टाइम में रीपार्ट करते हैं करकि इसकी साइड में देखा यह बे साइड में भी एक चोड़े में वाले पॉट में लगाते हूं क्योंकि जड़े तो इसकी ज्यादा नहीं होते हैं गहरी और खुब खिल रहे हैं यह आला मांडा के बड़े बड़े फ्लार्स इस देखा यह और यह दो कलर है मेरे पास बहुत ही सुंदर कलर रही है यह मैंने कटिंग से गगाया था और येलो वाला मैं यह देखा बाहर भी खिलिया हुए अप्लावज इसके और यह है चांद नहीं देखा बारिश होने के बाद किस तरह इसमें पानी भर जाता साइड में और यह यह यलो अला मंड़ा देखो खूब सारी बट्स है इसमें और यह मेरा सुचिंग डान चलो बारिश का अनंद उठाओ आप लोग भी ओके बाई फ्रेंड्स थैंक्स पर वाचिंग प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब